हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, आप सभी अपनी एग्ज़ाम को सफलतापूर्वक दे चुके हैं, पर दोस्तों आज की वीडियो उन अभ्यर्थियों के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है जिन्होंने KGMU के अंदर यहाँ पर जो है 50, 55 या 60 या 45 अटैम्प्ट कर कर आए हैं। दोस्तों अटैम्प्ट तो ज़्यादा किए थे, पर कुछ गलतियों के कारण, उनके क्वेश्चन गलतियों के कारण उनके इतने नंबर ऑफ स्कोर बन रहे हैं। तो क्या वो अभ्यर्थी अपने को KGMU के अंदर वो सेफ जोन में मान सकते हैं या नहीं मान सकते हैं, या इस वैकेंसी को अभी इसी समय ड्रॉप कर कर दोस्तों अपनी नई वैकेंसी की कार्य में है जो वो लग जाए, क्योंकि जनरल से, ओबीसी से, ईडब्ल्यूएस से, एससी से, एसटी से, हर हर कैटेगरी से 10 से 12 परसेंट जो है इन आंकड़ों के अंदर आ रहे हैं। तो वो अभ्यर्थियों के लिए यह जानना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि उन्हें अपनी प्रोविजनल लिस्ट के लिए वेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। क्या उनका इतने कम नंबर पर क्या KGMU के अंदर सिलेक्शन होने की कोई भी चांसेस बन रही हैं या नहीं बन रही हैं। तो आज की वीडियो उन अभ्यर्थियों के लिए सबसे ज़्यादा दोस्तों महत्वपूर्ण होने वाला है। साथ ही दोस्तों आप सभी को यहाँ पर रिजल्ट से जुड़ी एक अपडेट आ रही है और उससे भी बड़ी अपडेट उन उम्मीदवारों के लिए है जो लगातार पूछ रहे हैं कि जो इस वैकेंसी के अंदर धांधली हुआ है, क्या इस धांधली से इस वैकेंसी के अंदर कोई प्रभाव पड़ेगा या नहीं पड़ेगा। इसके बारे में दोस्तों मैं आप सभी को अगले वीडियो में ज़रूर बताऊंगा, वो भी फुल डिटेल के साथ कि क्या प्रभाव पड़ सकता है और इसके लिए KGMU की इस वैकेंसी में क्या हो सकता है इन आरोपियों के खिलाफ। तो पूरी इन्फॉर्मेशन पहले आपको दूंगा। तो सबसे पहले कम नंबर वाले उम्मीदवार इस वीडियो को ज़रूर देखें। तो चलिए पूरी इन्फॉर्मेशन स्टेप बाय स्टेप बताते हैं। तो जितने भी नए अभ्यर्थी जुड़ रहे हैं हमारे चैनल से, हमारे चैनल study zone को सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टाफ नर्सिंग की सबसे पहले अपडेट, फार्मासिस्ट की सबसे पहले अपडेट, कटअप की हर एक अपडेट आप सभी को सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से अपडेट की जाती है दोस्तों। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर देते हैं कि KGMU की तरफ से ये जब नोटिस जारी किया गया था तो ये नोटिस या नोटिफिकेशन उस समय का है दोस्तों, और इस नोटिफिकेशन से मैं आपको कम नंबर वाले उम्मीदवारों के लिए कोई होप है या नहीं है वो मैं आप सभी को यहाँ पर दोस्तों बताने वाला हूँ, क्योंकि यह चीज़ आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है और इससे जुड़ी हुई हर अपडेट उम्मीदवारों को जानने का पूरा भी हक है दोस्तों कि आखिर क्या उन उम्मीदवारों को वेट करना है या नहीं करना है। चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको वह आप नोटिफिकेशन के माध्यम से वो अपडेट मैं दे देता हूं कि जिसके लिए उम्मीदवार इंतज़ार कर रहे हैं कि हमें वेट करना है या नहीं करना है। यहाँ पर दोस्तों टोटल नंबर ऑफ मार्क्स 100 है और यहाँ पर उन अभ्यर्थियों की बात हो रही है जिनके 40, 45 या 55 या 60 बन रहे हैं, तो उन अभ्यर्थियों के लिए। तो अब दोस्तों यहाँ पर देते हैं कि मैंने आपको हर कैटेगरी में कहा है कि 10 से 12 परसेंट उम्मीदवारों के इतने नंबर हैं। जिन्होंने 60 अटैम्प्ट किए थे उनके 10 या 12 गलती हो गए हैं, उन्होंने जब यहाँ पर अपने आंसर की से मिलाया है। पर दोस्तों उन अभ्यर्थियों को एक चांस है, हो सकता है कि प्रोविजनल आंसर की में उनकी चांस भी अपग्रेड कर जाए। पर दोस्तों होप रखना है या नहीं रखना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि कटअप जो है वो मैंने बताया है कि 75, 76, 72 के प्लस ही जाने वाला है, इससे कम दोस्तों जाने की चांसेस नहीं है। तो यहाँ पर अगर जनरल के उम्मीदवार हैं, यानी कि यूआर के अभ्यर्थी हैं, या आप ई डब्ल्यू एस के अभ्यर्थी हैं, या यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि ओबीसी के अभ्यर्थी हैं, तो आप सभी को कम से कम 50 परसेंट इस वैकेंसी में लाना होगा। यानी कि दोस्तों यहाँ पर इस वैकेंसी के रिगार्डिंग आप सभी के सब्जेक्ट रिलेटेड में 30 नंबर होने चाहिए, और यहाँ पर दोस्तों इन जनरल में रीजनिंग में इन चीज़ों को मिलाकर कम से कम दोस्तों 20 नंबर आने चाहिए। यानी कि 60 में 30 और 40 में 20 आएगा, तब जाकर इस वैकेंसी के लिए फाइट कर पाएंगे। पर दोस्तों फाइट करने से यहाँ पर कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि कटअप की जो रेशियो है इस बार क्वेश्चन का पेपर लो था, उसके पेपर मॉडरेट थे, जिसको लेकर उम्मीदवार इस बार जो है इस वैकेंसी में 72 या 75 प्लस की कटअप जाने की शंका है। तो उन अभ्यर्थी वेट कर सकते हैं, पर इस पर डिपेंड नहीं रह सकते हैं कि हमारे के एम जी के अंदर सिलेक्शन होगी। तो अब दोस्तों बात कर लेते हैं, यहाँ पर इन तीन कटअप के लिए हो गया, और इन तीनों कटअप में अगर उन उम्मीदवारों के कम है तो वो बिल्कुल ही होप छोड़ दे, क्योंकि यहाँ पर के एम जी यू के रूल के अनुसार, यानी कि नोटिफिकेशन रूल के अनुसार वो उम्मीदवार पहले ही बाहर हैं और उनकी जो प्रोविजनल आंसर की आएगी या लिस्ट आएगी तो उसमें उन अभ्यर्थियों का नाम देखने को नहीं मिलेगा, भले उनके स्कोर कार्ड में देखने को मिले। अब दोस्तों बात कर लेते हैं एससी और एसटी कैंडिडेट की, यानी कि एसटी और एसटी कैंडिडेट की कम से कम 45 परसेंट, यानी कि दोस्तों उन्हें पहले ही यहाँ पर जो है पाँच परसेंट की इन कैटेगरियों से छूट मिली है, जिसमें कि अगर उन अभ्यर्थियों के और सबसे ज़्यादा जो कैटेगरी जो देखी गई है वो लगभग यहाँ पर जो है 25 परसेंट दोनों को मिलाकर ऐसे उम्मीदवार हैं जिनके नंबर ऑफ जो थी है दोस्तों कैलकुलेशन है वो इनसे कम आ रही है। तो यानी कि दोस्तों अगर किसी के 45 भी आ रहे हैं या किसी के यहाँ पर जो है उनचास भी आ रहे हैं, तब भी उनको फाइट करने के लिए बहुत ही ज़्यादा सोचना पड़ेगा, क्योंकि एससी की जो कटअप है वो यहाँ पर जो है 55 प्लस की आ रही है, और इन अभ्यर्थियों को यहाँ पर सेलेक्ट होने के लिए 55 प्लस मार्क्स तो चाहिए ही चाहिए होंगे दोस्तों, 55 अटैम्प्ट की बिल्कुल करेक्शन चाहिए होंगे। उन अभ्यर्थी छोड़कर जो है नई वैकेंसियाँ जो आ रही हैं, जो हमारे चैनल के माध्यम से अपडेट की जा रही हैं, उनमें फोकस करें, ना कि अब के एम जी यू पर कोई भी होप रखें। आप होप रख सकते हैं पर दोस्तों डिपेंड इस वैकेंसियों पर नहीं हो सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने बता दिया।
कि कितने कम नंबर वाले उम्मीदवार जो हैं होप रख सकते हैं और कितने कम नंबर वाले उम्मीदवार जो है इस वैकेंसी पर डिपेंड नहीं रहकर अपने लिए नई वैकेंसी का जो इंतज़ार कर रहे हैं या जो वैकेंसी आ रही है हमारे चैनल के माध्यम से अपडेट की जा रही है, उनके तैयारी में वो अभ्यर्थी दोस्तों जुड़ जाएँ। अब दोस्तों रिजल्ट की बात हो गई और वो धांधली की बात हो गई, इस पर कोई प्रभाव पड़ेगा इस वैकेंसी पे नहीं, तो वो मैं आप सभी को अगले वीडियो में फुल डिटेल के साथ बताऊंगा दोस्तों। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।